नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Allahabad Pathshala, जहां पर हम निरंतर लगातार आपको क्लास दे रहे हैं, जिसमें कि o level जनवरी 2024 के लिए एग्ज़ाम के लिए लगातार क्वेश्चन पेपर बनाए जा रहे हैं, जिसमें आज हम जो है वो M1-R5 के लिए हमने तैयार किया है एक स्पेशल मैराथन क्लास, जिसे गेस पेपर के नाम से हमने टाइटल दिया है। और यहाँ पर हम आज डिस्कस करेंगे जो एग्ज़ाम 16 जनवरी, 17 जनवरी, 18 जनवरी, 19 जनवरी और 20 जनवरी, जो भी बच्चे इस डेट में जिनका पेपर है वो पेपर देने जा रहे हों तो इसको ज़रूर देख लें। इससे क्या होगा, इससे 100% इसका बेनिफिट आपको मिलेगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या है कि इस क्लास में हम जो है वो डिस्कस करेंगे M1-R5, जिसको बेनिफिट होगा वो केवल और केवल पहले पेपर वालों का बेनिफिट इसमें जुड़ा हुआ है, ठीक है ना। तो इसमें देखेंगे कुछ नए क्वेश्चन ऐड किए गए हैं और जो तेरह चौदह, तेरह चौदह और पंद्रह इन डेटों में जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं उनसे रिलेटेड भी क्वेश्चन यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास बिना रुके हुए। सबसे पहला क्वेश्चन आपके लिए ये है, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखेंगे लिब्रे ऑफिस का क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन आपके सामने है, जिसमें देखेंगे which company own Libre Office, Libre Office का कंपनी का ऑन कौन है, मालिक कौन है। तो यहाँ पर देखेंगे एप्पल, माइक्रोसॉफ्ट और फिर उसके बाद द डॉक्यूमेंट फाउंडेशन और फिर ऑल ऑफ द एबव। तो इसमें करेक्ट आंसर आपका बन जाएगा ये the document foundation, document foundation. आज की क्लास में ये क्वेश्चन पूछा गया था, आज 15 जनवरी है, 15 जनवरी, आज 15 जनवरी के पेपर में ये लिब्रे ऑफिस का क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है ना। चलिए आगे चलते हैं अगला, ठीक है ना। Libre Office, Libre Office is an application software, application software और सिस्टम सॉफ्टवेयर दो प्रकार से होता है। तो यहाँ पर देखेंगे लिब्रे ऑफिस किस प्रकार का सॉफ्टवेयर है, एप्लीकेशन है या सिस्टम सॉफ्टवेयर है। तो यहाँ पर ट्रू और फॉल्स में आंसर देना है, जिसमें करेक्ट आंसर बनेगा ट्रू, ठीक है ना। लिब्रे ऑफिस एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है जो यूजर के द्वारा इंस्टॉल किया जाता है। लगातार हमारी क्लास Allahabad Pathshala, जिसके माध्यम से आपको o level की तैयारी कराई जा रही है, जिसमें जिन बच्चों ने अभी तक कोई भी क्लास नहीं अटेंड की वो भी इस वीडियो को देख करके अपने एग्जाम को क्वालिफाई कर सकते हैं, ठीक है ना। और जिन्होंने क्लास किया है उनके लिए तो ये बहुत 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 बेनिफिशियल होगा, उनको बहुत कुछ इसमें सिखाएगा। नेक्स्ट है what is the default file extension of Libre Office Writer. Libre Office Writer का फाइल एक्सटेंशन क्या है? तो लिब्रे ऑफिस राइटर का फाइल एक्सटेंशन सबको पता है और ये 13 जनवरी को भी पूछा गया है, 13 जनवरी को भी पूछा गया है, 14 जनवरी को भी पूछा गया है और 15 को भी पूछा गया है। मतलब तीनों दिन ये क्वेश्चन फिक्स है। मैंने पहले भी जो वीडियो बनाया था उसमें भी बताया था कि ये क्वेश्चन कंफर्म होता है। तीन क्वेश्चन फिक्स है, एक राइटर का और एक कैल्क का और एक इम्प्रेस का। ये आपकी क्लास में जरूर से जरूर ये डिस्कस किया गया होगा कि तीनों के एक्सटेंशन आप याद कर लीजिए, ठीक है ना। तो राइटर का डिफॉल्ट एक्सटेंशन क्या होगा, तो तीसरे का करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, डॉट ओ डी टी, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है undo cut copy paste are command, मतलब ये कमांड कहाँ उपस्थित होते हैं, तेरह तारीख की क्लास में और चौदह जनवरी के पेपर में, फर्स्ट पेपर में ये क्वेश्चन रखा गया है, जिसमें देखेंगे अंडू कट कॉपी पेस्ट एकदम हूबहू क्वेश्चन, जिसमें कि देखेंगे चौथा नंबर का क्वेश्चन है, चार नंबर का क्वेश्चन है, इसका करेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो एडिट हो जाएगा, मतलब एडिट मेनू में ये सारे विकल्प पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन ये है, कमांड लिखा हुआ है आगे तक। फिर which menu option content save print and close command, save print and close command कौन से मेनू में पाया जाता है, तो यहाँ पर देखेंगे फाइल है, इंसर्ट है और फॉर्मेट है और टूल्स है, तो कौन सा मेनू, तो क्वेश्चन नंबर फाइव का करेक्ट आंसर ए बन जाएगा, फाइल मेनू के अंतर्गत ये ऑप्शंस पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, एकदम क्वेश्चन के बीच में देखेंगे कोई डिफाइन नहीं है, मतलब कुछ भी मैं डिफाइन नहीं करूंगा स्पेशली, बस आपको लगातार क्वेश्चन पर टिक लगाना है और वीडियो देखना है, चले जाना है, ठीक है ना, ओके। फिर वैसे ही एक बार दो बार वीडियो को फटाफट चला करके देख लीजिए। कल सोलह तारीख है, सोलह तारीख में जो फर्स्ट पेपर जो पेपर देंगे फर्स्ट पेपर, उनके लिए ये बहुत ही बेनिफिशियल हो जाएगा। तो इसीलिए आज के मैंने ये वीडियो बना दिया कि ताकि कल की क्लास वाले बच्चों को जो है वो बेनिफिट इसका मिल सके। तो कल की क्लास के लिए सोलह तारीख के लिए देखेंगे जो जो पेपर जिन जिन का तैयारी है, जिन जिन का कल पेपर है उनके लिए बेस्ट ऑफ लक, ठीक है ना। यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर सिक्स नंबर का what is the default font size in LibreOffice Writer, default font size कल पूछा गया है, मतलब चौदह जनवरी के पेपर में पूछा गया है। तो यहाँ पर देखेंगे डिफॉल्ट फॉन्ट साइज यहाँ पर कितना होता है, Writer, the default font size LibreOffice Writer, LibreOffice Writer के करेक्ट आंसर देखेंगे कहाँ है, तो बारह है, ठीक है ना, ये करेक्ट आंसर इसका बन रहा है। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है जिसमें कह रहा है what is the smallest and largest font size available font size tools. वह फॉन्ट साइज कौन से फॉन्ट साइज के टूल्स में यहाँ पर स्मॉलेस्ट और लार्जेस्ट फॉन्ट साइज अवेलेबल होता है फॉर्मेटिंग टूल्स बार में, ठीक है ना। तो इसमें देखेंगे लार्जेस्ट और स्मॉलेस्ट पूछा गया है, तो क्वेश्चन नंबर सेवन ये भी पूछा गया है, तो ये भी हमारे तेरह तारीख के पेपर में पूछा गया था फर्स्ट पेपर में। तो मैंने कहा ना मैक्सिमम जो क्वेश्चन होंगे वो पूछे गए क्वेश्चन होंगे, पूछे गए क्वेश्चन होंगे, तो ध्यान से रिपीटेड क्वेश्चन है, लगातार रिपीट हो रहे हैं, ध्यान से देखिएगा। यहां पर देखेंगे सात नंबर का करेक्ट आंसर बी बन जाएगा सिक्स नाइनटी सिक्स, कितना सिक्स नाइनटी सिक्स।
अगला देखेंगे, यहाँ पर है question number eight, what is the word processing in LibreOffice. LibreOffice में वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर कौन सा है? तो कैल्क, राइटर, इंप्रेस, ड्रॉ कौन सा है? तो क्वेश्चन नंबर एट का राइटर जो होगा वो सही हो जाएगा। अगला देखेंगे, नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट है what is the default alignment of text in LibreOffice Writer. ये क्वेश्चन पूछा गया है, तेरह जनवरी को भी पूछा गया है और चौदह जनवरी को भी पूछा गया है, ठीक है ना। What is the default alignment, same to same हूबहू question. What is the default alignment of text LibreOffice Writer. तो क्वेश्चन नंबर नाइन में देखेंगे, कह रहा है नाइन में देखेंगे बी सही है, ठीक है ना। लेफ्ट साइड यानी पेज के लेफ्ट साइड, अगर मैंने जो जो आंसर सोल्यूशन टाइप में मैंने खुद से राइट की हुई नोट्स देखी हुई है, उसको जब आप देखेंगे तो आपको ये लगेगा कि सारे क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो देख लीजिए यहां पर देखेंगे नेक्स्ट है question number ten, what is the type of page orientation in LibreOffice, ठीक है ना। तो यहां पर देखेंगे ये भी क्वेश्चन चौदह जनवरी के पेपर में पूछा गया, मतलब क्वेश्चन मैक्सिमम क्वेश्चन वही रखे गए हैं जो क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं। What type of page orientation LibreOffice, LibreOffice में पेज टाइप का ओरिएंटेशन जो पेज टाइप का होता है वो दो होता है, एक पोर्ट्रेट होता है और एक लैंडस्केप होता है। जिसकी लंबाई बड़ी होती है, जिसकी लंबाई ज्यादा होती है वो पोर्ट्रेट होता है, जिसकी चौड़ाई ज्यादा होती है वो लैंडस्केप पेज होता है। तो दो होते हैं, बोथ पोर्ट्रेट एंड लैंडस्केप। इसका करेक्ट आंसर ये बनना चाहिए, तो करेक्ट आंसर इसका टेन नंबर का डी बन जाएगा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है ग्यारह नंबर का, which of the following keyboard shortcut key use in exit LibreOffice Writer. तेरह को पूछा गया, चौदह को भी पूछा गया, ठीक है ना। तो control plus F one, control F two, control F four, alt F four, ठीक है ना। तो यहां पर ग्यारह नंबर का करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, आल्ट एफ फोर, ठीक है ना, आल्ट एफ फोर, ठीक है ना। नेक्स्ट है यहां पर क्वेश्चन नंबर बारह, क्वेश्चन नंबर बारह में देखेंगे what can be done with the help of word processing. यहां पर देखेंगे कौन सा, एडिटिंग के लिए, फॉर्मेटिंग के लिए, टाइपिंग के लिए, ऑल ऑफ द एबव। बारह नंबर का करेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो डी हो जाएगा, editing, formatting, typing. We can done with the help of word processor. यहां पर देखेंगे एडिटिंग, फॉर्मेटिंग और टाइपिंग सभी चीजें अवेलेबल हो सकती हैं। नेक्स्ट है थर्टीन नंबर का question, what is the default font use of LibreOffice Writer. ये भी क्वेश्चन तेरह को भी पूछा गया, चौदह को भी पूछा गया। What is the default font is the LibreOffice Writer, default font इसमें से कौन सा है? तो default font Liberation Serif, Liberation Serif. What is default font LibreOffice Writer. तेरह नंबर के करेक्ट आंसर है लिबरेशन सेरिफ, करेक्ट आंसर ये, ठीक है ना। जो बच्चे रेगुलर क्लास किए हैं वो जरूर जानते होंगे, जो नहीं किए हुए हैं वो लोग भी निराश ना हो, वो लोग भी पेपर अच्छा कर लेंगे। फर्स्ट पेपर का तो एकदम कंफर्म होता है कि फर्स्ट पेपर इजीली है थोड़ा सा, इस वजह से आप आसानी से कर ले जाओगे, कोई दिक्कत नहीं है, बस आप वीडियो को सही तरीके से देख लीजिए, ठीक है ना। यहाँ पर देखेंगे चौदह नंबर का क्वेश्चन है। चौदह नंबर में देखेंगे which shortcut key use of new style in LibreOffice Writer. LibreOffice Writer में न्यू स्टाइल के लिए शॉर्टकट की क्या होती है? तो चौदह नंबर का करेक्ट आंसर ये बन जाता है, ये शिफ्ट प्लस एफ अलेवन। ये आज पंद्रह तारीख है, पंद्रह तारीख के मॉर्निंग बैच में ये क्वेश्चन पूछा गया क्वेश्चन है, जो क्वेश्चन हूबहू ला करके रखा गया है। नेक्स्ट देखेंगे, यहां पर देखेंगे पंद्रह नंबर का, what is the maximum zoom you can do in LibreOffice Writer. यहां पर देखेंगे तेरह को पूछा गया और चौदह को पूछा गया ये क्वेश्चन। तो यहां पर देखेंगे बीस, चार सौ, छह सौ, पांच सौ, ठीक है ना। तो पंद्रह नंबर का करेक्ट आंसर डी हो जाएगा सिक्स हंड्रेड। राइटर का पूछ रहा है, ठीक है ना, राइटर का अलग, कैल्क का अलग, इंप्रेस का अलग, ठीक है ना। फिर उसके बाद sixteen number, what is the default location of save in LibreOffice Writer. Default location मतलब आज पंद्रह तारीख को ये क्वेश्चन पूछा गया। जब भी हम, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, जब भी हम फाइल को सेव करने जाते हैं तो लोकेशन कौन सा होता है? डेस्कटॉप होता है, डेस्कटॉप होता है, डॉक्यूमेंट होता है, डाउनलोड होता है, नन ऑफ दीस होता है, ठीक है ना। तो 16 नंबर का करेक्ट आंसर देखेंगे क्या बन जाएगा, B, my document. My document होता है जिसमें कि डिफॉल्ट रूप से सेव होता है। अगर आप चाहें तो इसे बदल सकते हैं, लेकिन अगर नहीं बदलेंगे तो हमेशा यही मिलेगा। किसी भी कंप्यूटर में सेव करने जाएंगे तो डॉक्यूमेंट में ही फाइल निर्धारित रूप से सेव होती है। नेक्स्ट देखेंगे 17, which shortcut key use for full screen in LibreOffice. ये 13 को भी पूछा गया, 14 को भी पूछा गया और 15 को भी पूछा गया। <coughs> यहां पर देखेंगे control plus shift plus J, control plus shift plus J, ठीक है ना। ये है आपका shortcut key, shortcut key control plus shift plus J, correct answer A हो जाएगा, ठीक है ना। अगला है what is the line spacing by default. तेरह जनवरी चौदह जनवरी दोनों में पूछा गया, ठीक है ना। Default line spacing LibreOffice Writer कितना, एक, एक दशमलव पांच, दो, दो दशमलव पांच। अट्ठारह नंबर का करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, वन होता है, ठीक है ना। अगला देखेंगे यहां पर है we can insert page number at, page में नंबर कहां से ऐड किया जाता है, header, footer, both A and B. तो 19 नंबर का करेक्ट आंसर यहां से, मतलब आप ऊपर भी कर सकते हो, मतलब हेडर में भी और फुटर में भी नंबरिंग कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है 20 नंबर का, what is the default view of LibreOffice Writer. 15 तारीख आज मॉर्निंग की बैच में ये क्वेश्चन पूछा गया कि लिब्रे ऑफिस राइटर का व्यू डिफॉल्ट कौन सा होता है, normal view, outline view, web view और नन ऑफ दीज। तो 20 नंबर का करेक्ट आंसर जो बन जाता है वो ए बन जाता है। जब भी आपका राइटर का पेज खुलता है तो वो नॉर्मल व्यू में होता है डिफॉल्ट रूप से, बाद में आप बदल लीजिए।
नेक्स्ट है page margin in the white space around of the top bottom left right your document. जो पेज होता है उसके चारों तरफ व्हाइट स्पेस पाया जाता है क्या, इसमें बोला गया है। 21 में करेक्ट आंसर 2, चारों तरफ व्हाइट स्पेस मिलता है, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे question number 22, what is the shortcut key create a new document. New document का शॉर्टकट की 13 जनवरी 14 जनवरी दोनों एग्जाम में पूछा गया है। तो क्वेश्चन नंबर 22 में कह रहा है control N shift N control shift N control shift plus N. यहाँ पर लिब्रे ऑफिस, लिब्रे ऑफिस राइटर में पूछा गया है, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा, कैल्क राइटर इंप्रेस, ठीक है ना, इन बातों का ध्यान रखें, ये नहीं कि लिब्रे ऑफिस पूछ लिया तो लगा ही दिया जहां मन किया, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे 22 नंबर का है, 22 नंबर में देखेंगे करेक्ट आंसर ए बन जाएगा, कंट्रोल प्लस एन, ठीक है ना। नेक्स्ट है, अगला है 23 नंबर का question, what is the shortcut key of auto text use of LibreOffice Writer. एकदम ताजा है, 15 तारीख को पूछा गया क्वेश्चन है, मतलब 15 जनवरी आज के पेपर में पूछा गया है, ये सुबह पूछा गया, शाम को ये वीडियो मैं बना रहा हूं। अगला क्वेश्चन है 23 नंबर का, what is the shortcut key of auto text use of LibreOffice. LibreOffice के लिए शॉर्टकट की क्या है ऑटो टेक्स्ट के लिए, तो ए कंट्रोल प्लस एफ टू, ठीक है। अगला क्वेश्चन है 24, 24 में in LibreOffice Writer mail merge option available which menu, ठीक है ना, 13 जनवरी ये पूछा गया था, कौन से मेनू में मेल मर्ज ऑप्शन पाया जाता है, इंसर्ट टूल फॉर्मेट फॉर्म, ठीक है ना। तो 24 में देखेंगे करेक्ट आंसर बन जाएगा बी, ठीक है ना, टूल्स में पाया जाता है। 25 number, find the maximum zoom percentage in LibreOffice Writer. LibreOffice Writer में 600% होता है, ठीक है ना। तो यहां पर देखेंगे find the maximum zoom percentage in LibreOffice Writer, maximum zoom इसमें देखेंगे 25 नंबर का करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, 20, ठीक है ना, 20। फाइंड द, सॉरी मिनिमम पूछ रहा है, ठीक है ना, मैक्सिमम ये लिख दिया, मिनिमम 20 होता है, तो करेक्ट आंसर ये है। अगला देखेंगे 26, 26 में what is the shortcut key of save as in LibreOffice Writer. Save as का सबको पता है, सेव के लिए ये होता है, सेव एज के लिए ये होता है, ठीक है ना। <coughs> तो यहाँ पे 26 का करेक्ट आंसर डी बन जाएगा, ठीक है ना, ये इसका सही आंसर है। अगला है 27, 27 में which shortcut key use of hide and unhide ruler. Ruler को हाइड अनहाइड 14 जनवरी को पूछा गया क्वेश्चन है। लिब्रे ऑफिस राइटर में हाइड और अनहाइड रूलर, ठीक है ना, LibreOffice Writer shortcut key, shortcut key देखेंगे इसका है 27 नंबर का करेक्ट आंसर बन जाएगा control plus shift plus R, control plus shift plus R. अगला है 27 के बाद 28, we can we do with help ruler in LibreOffice Writer. 28 का देखेंगे tab setting, page margin setting, indentation और फिर उसके बाद correct answer all of the above हो जाएगा। टैब्स की सेटिंग भी, मार्जिन भी और इंडेंट भी सेट कर सकते हैं। 29, what is the shortcut key superscript. Superscript का शॉर्ट की 13 जनवरी, 14 जनवरी, 15 जनवरी आज भी पूछा गया है, ठीक है ना। तो 29 का करेक्ट आंसर जो बन जाएगा वो बन जाएगा पी, ठीक है ना, control plus shift plus P, ठीक है ना। सुपर स्क्रिप्ट, सुपर स्क्रिप्ट मतलब होता है लाइन के ऊपर यानी पावर, ठीक है। अगला है नेक्स्ट है 30, is which menu LibreOffice Writer in the option automatic spelling check. Automatic spelling check कौन से मेनू में होता है भैया, ठीक है ना। तो 13 जनवरी को पूछा गया क्वेश्चन है, उसके बाद ये 14 15 को नहीं दिखाई दिया, नहीं मिला, अब क्या कर सकते हैं, देखिए देखते हैं। इसमें देखेंगे 30 नंबर का करेक्ट आंसर सी है, ठीक है ना, टूल्स, ठीक है। अगला देखेंगे नेक्स्ट है 31, which shortcut key use of auto spelling check. Short key कौन सा है ऑटो स्पेलिंग चेक का, 13 को पूछा, 14 को पूछा, 15 को भी सुबह पूछा। अब देखेंगे यहाँ पर क्या है, 31 का करेक्ट आंसर क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा शिफ्ट प्लस एफ सेवन। अगला है 32, 32 में कह रहा है what is a shortcut key of LibreOffice, what is shortcut key to cut, cut का शॉर्टकट की, कट का शॉर्टकट की सबको पता है 32, 32 में देखेंगे कंट्रोल एक्स होता है, ठीक है ना, कंट्रोल सी नहीं, कंट्रोल एक्स। अगला देखेंगे you can hyperlink to an image, यानी हाइपरलिंक के can not, can not hyperlink to image. यहाँ पर करेक्ट आंसर ट्रू होगा या फॉल्स होगा, तो 33 में देखेंगे यहाँ पर फॉल्स हो जाएगा, ठीक है ना। अगला देखेंगे नेक्स्ट है, नेक्स्ट में देखेंगे what is shortcut key hyperlink, ये देखेंगे 13 को भी 14 को भी, ठीक है ना। तो हाइपरलिंक का शॉर्टकट की कंट्रोल प्लस के होता है 34, ठीक है ना। अगला देखेंगे 35, which menu endnote footnote option available LibreOffice Writer. 14 जनवरी के बारे में पूछा गया, 14 जनवरी में फुटनोट के से रिलेटेड पूछा गया है, ठीक है ना। तो फुटनोट के और एंड नोट ऑप्शन कौन से मेनू में होता है, यहाँ ये पूछा गया है। 35 का करेक्ट आंसर फॉर्मेट मेनू में उपस्थित होता है। नेक्स्ट है 36, 36 में if you want share document and you want people to only view it, edit not edit, which one should you use.
कौन? ओडीटी, डीओसी और फिर उसके बाद डीओसीएक्स, पीडीएफ, कौन से फॉर्मेट में फाइल को भेज दिया जाए जिसमें कि लॉक रहे, कोई भी यूजर उसमें किसी भी प्रकार की एडिटिंग ना कर पाए, तो पीडीएफ फॉर्मेट, ठीक है। अगला देखेंगे, what is shortcut key use for page break in LibreOffice. Page break का शॉर्ट की क्या है, ठीक है ना। तो 37 का करेक्ट आंसर क्या बन जाएगा, बी, कंट्रोल प्लस एंटर। अगला देखेंगे नेक्स्ट क्या है, 38, which shortcut key use of line break LibreOffice Writer. Line break करने के लिए शॉर्टकट की क्या होता है, तो 38 का करेक्ट आंसर जो हो जाएगा shift plus enter, line break और पेज एंटर। यहां पर देखेंगे 39, 39 which strip present below in title bar in LibreOffice Writer, ठीक है ना। तो 39 में देखेंगे menu bar, tool bar, status bar और टास्क बार, मेनू बार होता है, ठीक है। यहां पर देखेंगे 40 number, what is the shortcut key insert in a table. What is shortcut key to insert a table LibreOffice Writer. Table insert करने का शॉर्ट की क्या है, बस ये बताना है। 40 नंबर का correct answer control plus F बारह हो जाएगा। शॉर्ट की का पूरा क्वेश्चन ज्यादातर है। यहाँ पर देखेंगे 41, 41 में देखेंगे पूछ रहा है what is shortcut key for manage template. Manage template का शॉर्ट की पूछा गया है। मैनेज टेम्पलेट का शॉर्टकट की कल के पेपर में 14 जनवरी को पूछा गया है, जिसमें कि 41 का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, control plus shift plus N. What is the shortcut key manage template LibreOffice Writer. ये देखेंगे मैनेज टेम्पलेट के लिए देखना पड़ेगा, ये इस पर थोड़ा डाउट है, आप एक बार देख लीजिएगा, यहाँ पर कुछ गलती का चांस है, एक बार कंफर्म कर लीजिएगा, control plus shift plus N ही होता है या डिफरेंट है, ठीक है ना। यहाँ पर देखेंगे 42, what is the file extension for template in LibreOffice Writer. Template यहाँ पर देखेंगे 13 को भी पूछा और 14 को भी पूछा टेम्पलेट के लिए। टेम्पलेट फाइल एक्सटेंशन 13 तारीख 14 तारीख दोनों डेट में पूछा गया। ये करेक्ट आंसर 42 नंबर का बी हो जाएगा। अगला देखेंगे नेक्स्ट है in LibreOffice Writer find the location footnote. Footnote का ये देखेंगे 14 तारीख को पूछा गया, 15 को भी पूछा गया। फुटनोट, फुटनोट कहां पर लोकेटेड होता है, top of the page, bottom of the page, top of the document, bottom of the document, ठीक है ना। तो 43, 43 में देखेंगे करेक्ट आंसर ये है, bottom of the page, page के नीचे होता है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है 44, what is the maximum custom font size, ठीक है ना, sorry minimum custom font size in LibreOffice Writer, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखेंगे 6 और 96 होता है, तो लगा दो फिर जहां लग रहा हो। 44 का करेक्ट आंसर देखेंगे बी हो जाएगा। What is the minimum custom font size, तो इसे कितना कर सकते हैं, 2 तक ले जा सकते हैं, 696 वाली वैल्यू, यानी 6 और 96 मिनिमम जूम, मैक्सिमम जूम। नेक्स्ट है अगला 45, font size can not be change on LibreOffice Writer. Font size क्या, फॉन्ट साइज नहीं बदल सकती, तो ये 45 में फॉल्स हो जाएगा। फॉन्ट फाइव चार्ज इतना बदलिए भैया, नहीं बदलेगा तो कैसे 696 होगा। यहाँ पर देखेंगे 46, what is the maximum font size in LibreOffice Writer.
कितना बढ़ाया जा सकता है, मैक्सिमम फॉन्ट साइज, ठीक है ना। तो 46 का करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, 999.999, याद रखिएगा 999 है, याद रखिए। 47, 47 में देखेंगे in which menu in scroll bar option available LibreOffice Writer, menu scroll bar, scroll bar मतलब वर्टिकल स्क्रॉल बार और हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार। 47 का करेक्ट आंसर व्यू मेनू में पाया जाएगा, व्यू मेनू में ये ऑप्शन अवेलेबल होगा। नेक्स्ट है what is the shortcut key double underline, double underline का शॉर्टकट की 15 तारीख आज, आज पूछा गया, ठीक है ना। तो 48 में देखेंगे करेक्ट आंसर ये बन जाएगा, ठीक है ना। अगला देखेंगे 49, 49 में what is the shortcut key make text bold, bold writer, bold करने का शॉर्टकट की कंट्रोल प्लस बी होना चाहिए। 49 में देखेंगे करेक्ट आंसर बी बन जाता है। 50 नंबर का question, in which menu command like bold italic underline found LibreOffice Writer, LibreOffice Writer में बोल्ड इटैलिक अंडरलाइन फाउंड कहाँ पे पाया जाता है, इंसर्ट में, स्टाइल में, फॉर्मेट में। ये 13 तारीख को पूछा गया क्वेश्चन है, स्टाइल में पाया जाएगा। 50 नंबर का करेक्ट आंसर ये गलत हो रहा है, स्टाइल नहीं फॉर्मेट होना चाहिए, ठीक है ना। तो फॉर्मेट वाला सही है बच्चे, ठीक है ना। आगे देखेंगे नेक्स्ट है 51 number, what is the shortcut key of clear formatting of LibreOffice Writer, clear formatting का शॉर्ट की क्या है। 51 नंबर का A C B M, correct answer D हो जाएगा, एम एम एम। नेक्स्ट है अगला 52, 52 में देखेंगे what is the default margin in LibreOffice Writer can document, default margin 13 को पूछा गया, 14 को पूछा गया, 15 को भी पूछा गया। यहाँ पर देखेंगे, इसको देख लो, समझ लो, ठीक है ना। 52, फिर उसके बाद 52 में देखेंगे करेक्ट आंसर बी बन जाएगा, एक होता है, ठीक है ना, मतलब पेज के चारों तरफ जो छुटा हुआ रहता है वो एक रहता है। यहाँ पर देखेंगे 53 which menu LibreOffice Write है थीसिस ऑप्शन, ये देखेंगे 13 को भी पूछा गया, चौथा को भी पूछा गया, 15 को भी पूछा गया। इंसर्ट टूल्स फॉर्मेट व्यू कौन से मेनू में पाया जाता है, 53 का करेक्ट आंसर जो होगा वो बी बन जाएगा, टूल्स मेनू में पाया जाता है। नेक्स्ट ऑप्शन है, next question, ruler option available which menu, ruler कौन से मेनू में पाया जाता है। <clears throat> तो यहाँ पर देखेंगे 54 का करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, व्यू मेनू बार में रूलर बार पाया जाता है। नेक्स्ट है 55, which key is use of exit of exit application LibreOffice Writer, मतलब पूरे पूरे एप्लीकेशन को बंद करने के लिए कौन सा शॉर्टकट की होता है। 13 को पूछा गया, 14 को पूछा गया, 15 को पूछा गया, मतलब 13 जनवरी, 14 जनवरी, 15 जनवरी, ठीक है ना। तो 55 नंबर का करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, कंट्रोल प्लस क्यू हो जाता है, ठीक है ना। यहाँ पर देखेंगे how to paste special LibreOffice, 13 को पूछा गया, 14 को पूछा गया, आज नहीं मिला। यहाँ पर देखेंगे 56, 56 में करेक्ट आंसर आपका कौन सा बन जाएगा, यहाँ पर control plus shift plus V हो जाएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट है what is the default file name LibreOffice Writer, default file name 13 को पूछा गया, 14 को पूछा गया। यहाँ पर देखेंगे 57, 57 में what is the default file name LibreOffice Writer, LibreOffice Writer का डिफॉल्ट फाइल नेम क्या होता है, तो यहाँ करेक्ट आंसर आपका बन जाएगा 57 का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, अनटाइटल 1 रहता है। नेक्स्ट है 58, where is the comment option LibreOffice Writer? LibreOffice Writer में कमेंट कहाँ उपस्थित होता है? Insert, format, tools, style. 58 में करेक्ट आंसर देखेंगे इंसर्ट में होता है, ठीक है ना। नेक्स्ट है 59, ठीक है ना, what is the shortcut key centre, centre text in LibreOffice, मतलब टेक्स्ट को सेंटर में सेट करने के लिए शॉर्टकट की कौन सा है? सी जे ई एल, ठीक है ना। तो यहाँ पर 59 का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, ठीक है ना, सी कंट्रोल ई, ठीक है ना, सेंटर सेट करने के लिए। नेक्स्ट है 60 number, what is the shortcut key the open the formula bar LibreOffice Writer? What is the shortcut key open the formula bar LibreOffice Writer, ठीक है ना। 60 नंबर का करेक्ट आंसर ए बन जाएगा एफ टू, ठीक है ना। एफ फाइव गलत, एफ सेवन गलत, एफ अलेवन गलत, 60 नंबर सही। अगला देखेंगे 61, what is the shortcut key style of formatting LibreOffice, ठीक है ना। यहाँ 61 में देखेंगे करेक्ट आंसर क्या बनेगा, F two, F five, F eleven और फिर उसके बाद एफ ट्वेल्व। तो 61 का करेक्ट आंसर आपका बन जाएगा C, F eleven. F eleven shortcut key है, स्टाइल के लिए जाना जाता है। ये बहुत पुराना क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है। नेक्स्ट देखेंगे 62, the shortcut key the open a document in LibreOffice Writer, the shortcut key open a document LibreOffice Writer, control plus H, control O, control P और कंट्रोल क्यू, कौन सा? तो 62 का, 62 में देखेंगे करेक्ट आंसर बी बन जाएगा, control plus control plus O, open shortcut key भैया, फाइल ओपन करने का शॉर्टकट की कॉमन है, ओपन सेव ये सब का भी बताना पड़ेगा। 63 में देखेंगे, 63 in which menu has the option to add page in LibreOffice Writer, यहां पर कह रहा है in which menu has option add page on LibreOffice Writer, file में, इंसर्ट में और फॉर्मेट में, एडिट में कौन से मेनू में उपस्थित होता है? तो 63 का करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, इंसर्ट के माध्यम से कर सकते हैं। नेक्स्ट है 64, in LibreOffice Writer which of the following not option in the file menu, आज पूछा गया है 15 जनवरी, ठीक है ना, 15 जनवरी o level पेपर की बात हो रही है, ठीक है ना। यहाँ पर देखेंगे 15 जनवरी को ये वाला क्वेश्चन आज की डेट में पूछा गया, LibreOffice Writer which following is not option in the file menu, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखेंगे 64, 64 में देखेंगे हमने रखा है, यहाँ पर देखेंगे करेक्ट आंसर ए एस नहीं होता, न्यू सेव सेव ये चीजें पाई जाती हैं। नेक्स्ट है 65, which shortcut key use to go to the beginning of the line LibreOffice Writer, मतलब पेज पर कोई भी मैटर लिखा है और शुरू में आपको कर्सर पहुंचाना है, कौन सा? होम की, alt home, control home, shift home, ठीक है ना। 65 में देखेंगे होम की, होम की के माध्यम से पहुंचाया जा सकता है। नेक्स्ट है which shortcut key use insert bullet list, Bullet list in Writer, matter लिखा हो उसमें बुलेट स्टाइल लगाना हो तो क्या करेंगे, कौन सी शॉर्टकट की यूज करेंगे? तो 66 का C correct answer, shift plus F बारह बन जाएगा। अगला देखेंगे, नेक्स्ट है 67, in which menu is the word count option available LibreOffice Writer. LibreOffice Writer in कौन से मेनू में वर्ड काउंट ऑप्शन अवेलेबल होता है? टेबल में, टूल्स में, फाइल में, मेनू में। 67 का करेक्ट आंसर बन जाएगा बी, टूल्स में पाया जाता है। अगला देखेंगे 68, 68 में देखेंगे कह रहा है which shortcut key use of heading, heading 2 LibreOffice Writer, 1 के लिए 1, 2 के लिए 2, 3 के लिए 3, 4 के लिए 4 होता है। सीधा सीधा याद कर लो। करेक्ट आंसर देखेंगे बी, इसमें हेडिंग 2 पूछा है इसलिए 2 को टिक कर दो, 1 पूछा होता तो 1। यहाँ पर देखेंगे 69 in LibreOffice Writer which of the following shortcut की use justify in the paragraph. Paragraph देखेंगे 13 को भी पूछा गया, 14 को भी पूछा गया, 15 को भी पूछा गया ये क्वेश्चन। इसमें देखेंगे control S, control shift plus J और कंट्रोल प्लस जे, वाई और जेड। यहाँ पर जस्टिफाई करने का शॉर्टकट की 69 में देखेंगे करेक्ट आंसर बी बन जाएगा आपका, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है what is the line below, line below the text in LibreOffice Writer called. मतलब जो टेक्स्ट के नीचे लाइन होती है उसे क्या कहते हैं? अंडरलाइन कहते हैं, बॉटम लाइन, बिलो लाइन और टॉप लाइन, ठीक है ना। तो 70 नंबर का करेक्ट आंसर क्या बन जाएगा? डी, अंडरलाइन कहा जाता है। अगला देखेंगे नेक्स्ट है 71, which of the following not component of the LibreOffice suite, base, draw, writer. ये आसान सा क्वेश्चन 15 नंबर का 15 जनवरी, 15 जनवरी को ये क्वेश्चन पूछा गया मॉर्निंग बैच। यहाँ पर देखेंगे बेस, ड्रॉ, राइटर, ये बढ़िया क्वेश्चन है, पिछले ईयर्स भी, पिछले सेशन में भी ये क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है ना। तो 71 का करेक्ट आंसर क्या बन जाएगा यहाँ पर? इंटरनेट एक्सप्लोरर, ठीक है ना। कौन सा नॉट पूछ रहा है, ठीक है ना, कौन सा नहीं है। फिर उसके बाद यहाँ पर there are 11 menu found in LibreOffice Writer. LibreOffice Writer में क्या 11 मेनू पाए जाते हैं? तो ये अगर पाए जाते हैं तो ट्रू लगा दीजिए, तो सही बात है, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखेंगे ट्रू सही है, अब फॉल्स वाला गलत है। यहाँ पर देखेंगे करेक्ट अगला है thirty seventy three, which of the following is not show in the status bar LibreOffice Writer. 73, 73 में 73 name of the computer, total character, character page number, total page number. यहां पर ये देखेंगे नेम ऑफ कंप्यूटर, कंप्यूटर का नाम नहीं शो करता है। 73 के बाद 74 आता है। 74 में देखेंगे is there shortcut key redo, redo LibreOffice Writer, LibreOffice Writer का रीडू का शॉर्टकट की क्या है? वाई जेड आर, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखेंगे 74 का करेक्ट आंसर आपका बन जाएगा ए, कंट्रोल प्लस वाई, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन 75, 75 में style formatting Is not include in the LibreOffice Writer template. यहाँ पे देखेंगे इस ट्रू बताना है, फॉल्स बताना है। 75 में देखेंगे करेक्ट आंसर फॉल्स हो जाएगा। अगला देखेंगे नेक्स्ट है 76, the shortcut key the print preview. Print preview का शॉर्टकट की 13 जनवरी, 14 जनवरी, ठीक है ना, 15 जनवरी के एग्जाम में लगातार पूछा जा रहा है, ठीक है ना, तो याद कर लीजिए। 76 में देखेंगे करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, ठीक है ना। अगला देखेंगे नेक्स्ट क्या है 77, शॉर्टकट की increase font size. Increase font size, increase font size के लिए कौन सा शॉर्टकट की? 73 में ये देखेंगे ए हो जाएगा, इंक्रीज फॉन्ट साइज। अगर ये देखा जाए तो ये भी सही है, ठीक है ना, तो दोनों सही है, देख लीजिएगा। यहाँ पर देखेंगे दोनों सही है क्योंकि जिस की में ये पाया जाता है उसी की में ये भी पाया जाता है, ठीक है ना, तो दोनों ठीक है। यहाँ पर देखेंगे 78, what is the line given above of text, मतलब जो टेक्स्ट होते हैं, जैसे टेक्स्ट है ऊपर लाइन होता है तो उसको क्या बोलते हैं, ठीक है ना, नीचे लाइन वाला तो ठीक है, ये अंडरलाइन बोला जाता है, इसको क्या बोलते हैं। तो ये क्वेश्चन 15 तारीख को, ये आज 15 जनवरी को पूछा गया क्वेश्चन है। What is the line given above of the text, ऊपर जो ओवर लाइन होगा, अप लाइन होगा, बिलो लाइन होगा, अपर लाइन होगा, कौन सा होगा। 78 में देखेंगे ए है ओवर लाइन, अगर ऊपर लाइन है तो ओवर लाइन, नीचे है तो अंडरलाइन, ठीक है ना। अगला देखेंगे 79 का question, what can be create with LibreOffice Writer, what can be create with LibreOffice Writer, ठीक है ना, इन्वेंशन और फिर एप्लीकेशन, फिर उसके बाद यहाँ पर जो भी चीजें दी हुई हैं। 79, 79 का करेक्ट आंसर तीनों चीजें अवेलेबल होती हैं, ऑल ऑफ द एबव, ठीक है ना। अगला देखेंगे 80 number, you can easily add remove of the text, text in the table. यहाँ पर you can easily add और remove text in the table, table के अंदर क्या कर सकते हो, ये चीजें टेक्स्ट जो है ऐड और रिमूव कर सकते हो या नहीं कर सकते हो, <coughs> बिल्कुल इजीली कर सकते हैं, ट्रू इसमें देखेंगे करेक्ट आंसर हो जाएगा। 81, what is the size of footnote in LibreOffice Writer, LibreOffice Writer का जो फुट नोट का जो साइज होता है वो कितना होता है, 0.5, 1, 1.5, 2.5। 81 में देखेंगे करेक्ट आंसर जो होगा वो आपका बी हो जाएगा, 1 होगा। नेक्स्ट है 82, word first identifies grammatical error and then spelling error, ठीक है ना। तो यहाँ पर 82 का करेक्ट आंसर क्या है, ट्रू है कि फॉल्स है, तो 82 में देखेंगे करेक्ट आंसर ये फॉल्स हो जाएगा। नेक्स्ट है 83, ठीक है ना, to check the grammar we should to go to which of the following means, insert menu, tools menu, edit menu, repeated question है ये, ठीक है ना। तो यहाँ पर check spelling grammar would, uh, should go to which of the following menu, कौन से मेनू में जाना है, इंसर्ट मेनू में, टूल्स मेनू में, एडिट मेनू में और व्यू मेनू में। तो 83 का करेक्ट आंसर हो जाएगा टूल्स मेनू में, टूल्स मेनू में जाएँगे वहाँ पर आपको ये मिल जाएगा। नेक्स्ट 84, which, which key do you have to press Get help LibreOffice Writer, help के लिए शॉर्टकट की कौन सी होती है? तो हेल्प के लिए शॉर्टकट की हमेशा जो होती है वो F1 होती है, ठीक है ना। यहां पर देखेंगे 85, 85, Ram want change the spelling of a word in the entire document, which option will she use. मतलब एक डॉक्यूमेंट है, उस डॉक्यूमेंट में सब जगह स्पेलिंग चेक एक बार में ठीक करना चाहता है। Copy paste align find and replace, कौन सा ऑप्शन आपको सहायता करेगा? तो 85 का करेक्ट आंसर आपका बन जाता है, 85 का डी बन जाएगा, फाइंड एंड रिप्लेस में जाकर के ये चीज किया जा सकता है। नेक्स्ट है 86, 86 में what are the option available for editing macros in LibreOffice. Macros, macros से रिलेटेड 14 तारीख को क्वेश्चन में पूछा गया, 13 को भी पूछा गया, आज नहीं आया, ठीक है ना। What are the option available editing macros, ठीक है ना, कौन सा? Load basic code, execute code, save original और नन ऑफ दिस। तो करेक्ट आंसर 86 का क्या बनेगा? 86 का देखेंगे correct answer load basic code बन जाएगा, ठीक है ना। यहां पर देखेंगे जो रिकॉर्ड ऑप्शन होता है, रिकॉर्ड ऑप्शन के माध्यम से डेटा रिकॉर्ड होता है, ठीक है ना। यहां पर देखेंगे 87, 87 में देखेंगे the space left button, the space left between the margin and start a paragraph is called space, margin, gutter, indentation. 87 का देखेंगे करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, इंडेंटेशन, ठीक है ना। जो स्पेस होता है उसको इंडेंटेशन के अंदर कंसीडर करेंगे। यहां पर देखेंगे which item are place at the end document, header, footer, end text, end notes. तो 88 का करेक्ट आंसर एंड नोट, ठीक है ना, एंड नोट। अगला देखेंगे नेक्स्ट है 89, what is the shortcut key right alignment LibreOffice Writer. Right alignment page के राइट साइड में जाना है तो उसके लिए शॉर्टकट की क्या होगा? तो 89 का करेक्ट आंसर देखेंगे यहाँ पर आर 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 आर, सब में आर है बट कंट्रोल आर्ट शिफ्ट अलग अलग है, हम्म देख लीजिए बढ़िया है। 89 में देखेंगे, 89 में देखेंगे बी करेक्ट आंसर बन जाएगा, कंट्रोल प्लस आर का सहारा लेंगे, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है informative question, Ram wrote article in the benefit forest of everywhere he wrote first entry of the word forest in by mistake, which option would you to use the spelling dialog box in correct misspell, और फिर उसके बाद words at once, correct, correct all, always correct, add, add to dictionary, ठीक है ना। राम जो है वो एक आर्टिकल लिख रहा था, वहां पर आपको जो स्पेलिंग एरर है, जो मिस्टेक है, उसको करेक्ट करना चाहता है, मतलब सभी के सभी प्रॉब्लम को वो क्या करना चाहता है, ठीक करना चाहता है, तो क्या करेगा? तो 90 नंबर के करेक्ट आंसर देखेंगे, करेक्ट ऑल का यूज करेगा, करेक्ट ऑल का प्रयोग करेगा, तब ये पॉसिबल है, ठीक है ना। तो आज की क्लास में इतना ही रहेगा। इसमें देखेंगे important questions दिए गए जिसमें कि 13 जनवरी और 14 जनवरी और 15 जनवरी, ये इसमें जो क्वेश्चन पूछे गए लिब्रे ऑफिस राइटर से मैक्सिमम क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, और लिब्रे ऑफिस राइटर के जो क्वेश्चन है वो सभी क्वेश्चन आपको यहाँ पर कोशिश की गई कि सब मैक्सिमम क्वेश्चन यहाँ पर दिए जाएं। आने वाले आने वाले एग्जाम उन बच्चों के लिए जो कल का 16 तारीख का, 17 तारीख का, 18 तारीख का, 19 तारीख का और 20 तारीख का पेपर देने जा रहे हैं, जिसमें वो पहला पेपर M1-R5 दे रहे हैं, तो उनके लिए बहुत ही हेल्पफुल है, ठीक है ना। तो इस वीडियो को देखें और मल्टीपल टाइम 2 से 3 बार देख लें, सारी चीजें रट जाएंगी, कुछ लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना। Okay, thank you.